बीजेपी के खिलाफ वोट किया है और दोनों सीट आरजेडी उम्मीदवार आसानी से जीतते जाए।
सातों पार्टी।
चिराग पासवान तो ऐसे ही पिछले चुनाव में बीजेपी के लिए काम किए थे, तो चिराग पासवान कोई चमत्कार नहीं कर रहे हैं इस बार कि उन्होंने प्रचार किया, ऑलरेडी बीजेपी के साथ थे, हैं और आगे भी रहेंगे।
नमस्कार, आप news4nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में दो सीटों पर उपचुनाव हुआ है। दोनों सीटों पर जो है आरजेडी के प्रत्याशी जो है वो दावेदारी कर रहे हैं कि दोनों सीट Mahagatbandhan के ही खाते में जाएगी। हालांकि राजद के तरफ से भी दिग्गज नेताओं का यह बयान है कि दोनों सीट जो है बीजेपी वहां से हार रही है और दोनों हम लोग मोकामा और गोपालगंज सीट जो है वो जीत रहे हैं। इसमें कितनी सच्चाई है, क्योंकि गोपालगंज का सीट जो है 2020 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का रहा था। इस, इस बार राजद अपने पाले में लिया, राजद के प्रत्याशी वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। हालांकि उन प्रत्याशी पर भी कई आरोप लगाए, लगाया जा चुका है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए हैं कांग्रेस के bihar विधान परिषद के सदस्य Prem Chandra Mishra. दोनों सीटों को लेकर के क्या आपकी राय है?
देखिए, अब तो मतदान हो चुका है, जो रिपोर्ट्स आई है वो Mahagatbandhan प्रत्याशी जो आरजेडी का उम्मीदवार था उसके पक्ष में है। लोगों ने आरजेडी उम्मीदवार को दोनों जगह पर वोट किया है और मेरा पूर्ण विश्वास है कि आरजेडी के उम्मीदवार दोनों सीट पर चुनाव जीतने जा रहे हैं।
यानी कि आपने जो वहां पे कमी छोड़ रखी थी उसे आरजेडी के प्रत्याशी पूरा कर लेंगे?
बिल्कुल, उसमें वो समीकरण नहीं था जो इस समय हुआ है।
हम्म,
आज के डेट में जो हमारा Mahagatbandhan में सात पार्टियों का गठजोड़ है, ये अपने आप में बहुत ही स्ट्रांग कॉम्बिनेशन है।
हम्म, हम्म,
कांग्रेस, आरजेडी, जेडीयू, वामपंथी पार्टियां, इतने तमाम लोगों के जो समीकरण है जातीय आधार पर जो समर्थक होते हैं, वो गोलबंदी जो इस चुनाव हुआ है उससे पहले नहीं था।
हम्म, हम्म, हम्म।
इससे मेरा वो आधार है कहने का कि लोगों ने बीजेपी के खिलाफ वोट किया है और दोनों सीट आरजेडी उम्मीदवार आसानी से जीतते जा रहे हैं।
सातों पार्टी मिलकर के छाप छोड़ेंगे इस बार।
बिल्कुल बिल्कुल हमारा Mahagatbandhan का उम्मीदवार जीतेगा और आने वाले समय में भी इसका इम्पैक्ट ये पड़ेगा bihar में कि आज जो एक सौ चौंसठ विधायकों का समर्थन नीतीश जी के नेतृत्व वाली सरकार को है, इसका सामाजिक आधार भी बढ़ा है, वो इस उपचुनाव से स्पष्ट हो जाएगा।
हम्म। लेकिन नीतीश कुमार तो चुनाव प्रचार में नहीं गए।
वो अस्वस्थ हो गए थे, नहीं गए, लेकिन उनके लोग, उनकी पार्टी पूरी ताकत के साथ लगी थी और सभी दलों के लोगों ने, कांग्रेस पार्टी, वामपंथी पार्टियां, सभी के कार्यकर्ता समर्थक जी जान से लगे थे और हम दोनों सीट चुनाव जीतते जा रहे हैं।
हम्म। Prem Chandra Mishra जी, कहना इतना आसान नहीं है। बीजेपी के तरफ से भी 40-40 स्टार प्रचारक जो है मोकामा चुनाव में प्रचार प्रसार में उतर चुके थे मैदान में। साथ ही साथ चिराग पासवान की बात करें जो का, का, कई लंबे समय से कई मतलब देखा जाए तो चिराग पासवान जो है वो अलग थलग चल रहे थे, लेकिन अब बीजेपी उन्हें भी अपने पाले में शामिल किया है। तो क्या लगता है कि समीकरण बदल सकता है क्या?
देखिए, चिराग पासवान तो ऐसे ही पिछले चुनाव में बीजेपी के लिए काम किए थे, तो चिराग पासवान कोई चमत्कार नहीं कर रहे हैं इस बार कि उन्होंने प्रचार किया, वो ऑलरेडी बीजेपी के साथ थे, हैं और आगे भी रहेंगे, इसलिए इन चीज़ों को इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। इम्पैक्ट यही पड़ना है कि जो वर्तमान सरकार है उसमें शामिल समर्थक दलों का जो सामाजिक आधार है वो बहुत ही स्ट्रांग है और कहीं से भी बीजेपी को हराने में सक्षम है।
चिराग पासवान भी पासवान वोटरों को गोलबंद करने में जो है वो कामयाब होते दिख रहे हैं, क्योंकि जो वहाँ की जो नतीजे अगर देखा जाए, जो वहाँ की जो चीज़ें जो सामने निकल करके आ रही है, उससे साफ पता चल रहा है कि जो पासवान वोटरों को चिराग पासवान में गोलबंद किया है उससे बीजेपी को फायदा होने वाला है। फिर आप लोग किस आधार पर कह रहे हैं कि हम लोग चुनाव जीत रहे हैं?
आप किसी इंडिविजुअल व्यक्ति की बात कर रहे हैं, अब वो समय रहा कि कोई एक व्यक्ति, कोई एक नेता घूम जाएगा और उसका समाज, उसका वोट उसके साथ जाता है, ये संभव नहीं है। लोग देख रहे हैं कि बीजेपी की सरकार रहते हुए bihar की क्या हालत थी और अब बीजेपी जब सत्ता से बाहर है तो सरकार के कौन से कौन से कार्यक्रम चल रहे हैं और उसका इम्पैक्ट जनता पर क्या पड़ रहा है। सामाजिक समीकरण का अपने आप में बड़ा महत्व है, इसलिए मैंने कहा सात पार्टियों का गठबंधन है और इसका जो सामाजिक आधार है वो बहुत ही स्ट्रांग है। किसी इंडिविजुअल पार्टी, बीजेपी या कोई नेता कहीं प्रचार कर ले, उससे इन चीज़ों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नीतीश कुमार की अगुवाई वाली गठबंधन के पक्ष में लोग हैं और आप देखेंगे चुनाव परिणाम आरजेडी उम्मीदवार के पक्ष में होगा, Mahagatbandhan का उम्मीदवार जीतेगा।
इस बार आप लोगों के लिए भी प्रतिष्ठा की बात है, क्योंकि आप लोग साथ साथ पार्टी मिलकर के Mahagatbandhan की सरकार चला रहे हैं। दो सीट पर उपचुनाव हो रहा है, धुआंधार आप लोग की तरफ से भी प्रचार प्रसार किया गया। अगर चुनाव हार जाते हैं तो कितनी बड़ी सबक है?
देखिए, चुनाव में हार जीत होती है, लेकिन अगर कोई पार्टी का उम्मीदवार हारता है तो स्वाभाविक है वो अपने कारणों को ढूंढेगा, लेकिन इस उपचुनाव में ऐसा कोई संभावना नहीं है। Mahagatbandhan का उम्मीदवार जीतेगा। आरजेडी का दोनों प्रत्याशी कंफर्टेबल पोजीशन में है और जो फीडबैक आया है दोनों क्षेत्र से वो गठबंधन उम्मीदवार के पक्ष में आया है।
एक सवाल है कि प्रशांत किशोर ने हाल के दिनों में बयान दिया है कि जो राजद में जो मुस्लिम नेता हैं उन्हें तवज्जो नहीं दिया जाता है, उन्हें जो है कमजोर सा कमजोर सा माना जाता है, यानी कि उन्हें बंधुआ मजदूर के जैसा उपयोग तो आरजेडी करती है पर उन्हें तवज्जो नहीं देती, उन्हें इज्जत नहीं देती है। आप मानते हैं इस बात को?
प्रशांत किशोर कौन है, क्या है वो? उनके बयानों को लेकर प्रतिक्रिया देना लेना मैं नहीं समझता कहीं से उचित है। अगर प्रशांत किशोर को इतना अच्छा लगता है या दर्द हो रहा है तो प्रशांत किशोर अपने आगे किसी अल्पसंख्यक को रखें और bihar में जो उनका अभियान चल रहा है उसमें चला भी, कोई रोकता है क्या?
हम्म,
अपने संगठन का अध्यक्ष बना दें, उनके नेतृत्व में काम करें। वो सिर्फ पॉइंट आउट करना, आलोचना करना और कुछ ऐसे बयान देना जिससे खबरों बने रहे, ये कहीं से भी उचित नहीं है।
हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो सुन रहे थे आपकी क्या कुछ कहना था कांग्रेस से एमएलसी Prem Chandra Mishra का। साफ तौर से इन्होंने कहा है कि दोनों सीट Mahagatbandhan के पाले में ही आएगी, लेकिन 6 नवंबर को रिजल्ट आना है। रिजल्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिरकार वो दोनों सीटों पर कौन कौन प्रत्याशी जो हैं वो जीत के दावेदार हैं। और साथ ही साथ जब तक के रिजल्ट नहीं आता है सामने तब तक के दूध का दूध और पानी का पानी होता नहीं दिख सकता है। हालांकि बीजेपी के तरफ से हो या आरजेडी के तरफ से हो, यह दावा किया जा रहा है कि दोनों सीट जीत रहे हैं, लेकिन ये तो भविष्य के गर्भ में कि आगे क्या होने वाला है। इस पर बस इतना ही। बने रहिए news4nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। धन्यवाद।